अगली खबर अंबाला से जहां अंबाला में अपरन के मामने में जमानत पर आई तीन आरूपियों पर बुद्वार रात अंदा धुन फाइरिंग की गई इसमें घायल दो की PGIMS चंडीगर ड्रेफर करना पड़ा शक ये है कि अपरन किये गई युवक ने ही इस वारदात को अंजाम दिलवाया है बाइक सवार छे लोगों ने महज 9 सेकंड में 10 गोलियां चलाई आदी रात पुलिस ने दो लोगों को हिरासत में लेकर पूश्ताच का क्रम शुरू कर दिया है वहीं CCTV फुटेज में सामने आया कि हमलावर ठीक प्रकार से कार का रास्ता ब्लोक नहीं कर पाए इसी वज़े से चालक कार को मोके से भगाने में काम्याब हो गए पुलिस के मुताविक 13 सिप्तंबर को हाउसिंग बोर्ड चोंकी में कच्चा बजार निवासी सोरब उर्फ माउ के अपरन का केस दर्ज हुआ था वहीं सोरब ने आरोप लगाया था कि उस पर राम किशन कलोनी में हमला बोल दिया गया था और इस दोरान वह घायल हो गया था आरोपियों से बाइक पर लेकर कल रहडी की ओर चले गए थे जहां सुनसान इलाके में उससे मार पीट की गई इस दोरान एक बंद कम्रे में उसके साथ मार पीट की गई और उस पर रिवॉल्वर भी तानी गई थी मामले में पुलिस ने लोकेश पंडे चिडी, शिवा, सोनू और डान इवा मन्ने पर मामला दर्च किया था अपरन के तीन आरोपियों में से एक कुम्हार मंडी निवासी जीतू और दिवाकर को बुदवार को ही जमानत मिली थी कल रेहडी निवासी 24 वर्षे मनीश और हिम्मत पूरा निवासी करीब 30 वर्षे सोनू और तान दो दिन पहले जेल से बाहर आये थे वहीं बुदवार को तीनो दिन भर साथ रहे रात को अल्टो कार में मनीश को घर छोडने कल रेहडी जा रहे थे बताया जाता है कि दो बाइकों पर 6 यूवक उनका पीछा कर रहे थे तोप खाना से टूनला की और जा रही सडक पर शर्मा कनफेक्शनरी के ठीक सामने बाइक सवारों का पीछे आतर देख कार को तोप खाना बजार की और मोनने की कोशिश की वहीं कॉर्णर पर ही एक और कार मुड रही थी जिस वजह से ओल्टो रोकनी पड़ी बाइक से उत्रे चार यूवकों ने कार पर फाइरिंग शुरू कर दी वहीं गोलियों की बोचार के बीच ही कार भगा ली हमलावर बाइकों पर टूनली की तरफ भाग निकले वहीं गोलियां लगने के बावजूत कार को चला कर तो खाना पुलिस चोंकी के पास बने कॉम्यूनिटी सेंटर अकाश गंगा तक पहुंचे यहां से मनीश वर जीतु को लोग घायल हालत में उनी की कार में केंट सीविल हस्पताल लेकर पहुंचे जबकि सोनू कार से निकल कर फोजियों के पास भाग गया था उसे बाद में सीविल हस्पताल पहुंचाया गया वहीं मनीश और जीतु को चंडिगट पीजी आयर रेफर किया गया जीतु के सिरो और शाती पर गोली लगी है पिछली सीट पर सोनू की पीट में शर्रे लगे है जियां सोनू ने हमले का शक कच्चा बजार निवासी सोरबुर्फ माउपर जताया है सीसी टीवी फोटेज में सामने आये कि बुदवार रात आठ बज कर उन अत्तिस मिनट पर हमलावर ठीक प्रकार से कार का रास्ता ब्लॉक नहीं कर पाए इसी वज़े से चालक कार को मोके से भागने में काम्याब हो गए वही मोड पर पहले एक बाइक सवार ने कार को रोखना चाहा मगर कार चालक ने कार को एक गली में मोड दिया मगर मोड पर ही एक अन्यकार थी जिसे बचाने के लिए कार चालक को कुछ समय के लिए कार को रोखना पड़ा इसके बाद रास्ता मिलते ही कार को मोके से भगा लिया J.B.D. Banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Raj Gharana And the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air condition, lush green lawns State-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Raj Gharana and Jyoti Garden A J.B.D. Banquets Enterprise Aisai hi latest को बरे पाने के लिए Bell icon को क्लिक कर हमारी चैनल को Like, Share and Subscribe करे Hellevan